सोमवार को ताजनगरी के नीति बाग चौकी के पास सौफुटा रोड पर आगरा विकास प्राधिकरण ने अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया, जिसमें एडीए के अधिकारियों ने पक्के मकानों को छोड़कर खाली जमीन पर कब्जा किया। हालाँकि स्थानीय लोगों ने बिना नोटिस दिए कार्यवाही करने का आरोप लगाया है। सोमवार को जैसे ही एडीए का बाहुबली नीति बाग के पास सौ फुटा रोड पर पहुँचा तो वहाँ रह रहे लोगों में हड़कंप मच गया। आगरा विकास प्राधिकरण द्वारा चलाए जा रहे अभियान को लेकर क्षेत्रीय लोगों में डर का माहौल है। स्थानीय लोगों का कहना है, कई वर्ष से वह लोग यहाँ रह रहे हैं, लेकिन बिना नोटिस दिए हुए एडीए अधिकारी कार्यवाही करने आ गए।
यही आए हैं बुलडोजर ये मकान वकान तोड़ने के लिए ये कहते हैं एडी में हम ये जनता ने, ने आवास योजना के थ्रू ये मकान बनवाया। अब ये जनता ऐसी होती तो काहे को आवास योजना का यूज़ करती। आवास योजना के तहत ये सब मकान बने हुए हैं। अब आ रहे हैं एडी वाले आ रहे हैं मकान एडी में आ रहे हैं। मैं जनता से ये सरकार से ये पूछती हूँ जब एडी में आना था तो आवास योजना यो, योजना क्यों चलाई है?
कार्रवाई करने पहुँचे एडीए अधिकारियों ने पक्के मकानों को छोड़कर खाली जमीन पर कब्जा कर लिया। एडीए और प्रशासनिक अधिकारियों की संयुक्त कार्यवाही से क्षेत्रीय लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। हालाँकि कार्यवाही को लेकर एडीए अधिकारी सवालों से बचते हुए नजर आए। ताजनगरी में शायद ही कोई क्षेत्र ऐसा होगा जो अतिक्रमण की बीमारी से बचा हो। आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? शासन, प्रशासन, नेता या फिर हम? आखिर ये कब्जा कब हो गया? शासन प्रशासन की राह या अनदेखी या फिर राजनीतिक दलों का वोट बैंक बनाए रखने का खेल? क्या कभी उन अधिकारियों और नेताओं ने यह विचार किया है कि जिनके घरों पर बुलडोजर चलाया जा रहा है, उन्होंने किन परिस्थितियों से गुजरते हुए अपना आशियाना बनाया होगा? अगर समय रहते शुरुआती दौर में अतिक्रमण के विरुद्ध सख्त कार्रवाई कर उसे रोक दिया जाता तो इस प्रकार अवैध कब्जा नहीं होता। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।